इस बार गोमिया विधानसभा क्षेत्र की जनता का एक ही नारा है, ना चल तो ना चल तो बाहरी उम्मीदवार ना चल तो। जब विकास करना था तब तो विकास नहीं किए, अब लोगों के बीच में झूठ सच करने आएंगे।
कुछ लोग कह रहे हैं कि लंबोदर महतो एक्टिव नहीं रह, रहते हैं, वो क्षेत्र में नहीं आते हैं, इसलिए जो है लंबोदर महतो को इस बार हम लोग नहीं चाहते हैं।
और जिसकी बात वो कर रहे हैं वो कहाँ रह रहा है? आपको ये जानकर ताजुब होगा कि एक अरब चौबीस करोड़ का ठेका इन लोगों ने लिया है, वहाँ पर लूट खसोट किया है। जो यहाँ के लोगों के हक अधिकार छीनने का काम कर रहा है वो यहाँ का कभी रहनुमाई नहीं कर सकता है।
ऐसी चर्चा थी कि जयराम महतो यहाँ से चुनाव लड़ने वाले हैं, अब ऐसी चर्चा हो रही है कि उनके पार्टी के पूजा महतो चुनाव लड़ेंगी। इस प्रकार से कई नाम सामने आ रहे हैं, तो क्या इन पार्टियों के आने से आप पर कोई फर्क पड़ेगा?
आप धवैया में जाके पता कर लिए कि वहाँ के रैयतों के ज़मीन लूटने का प्रयास कौन किया। 135 सड़कों का हम लोग निर्माण करा है और दो अरब से ज़्यादा का सड़कों का हम लोग यहाँ पर निर्माण कार्य करवा रहे हैं।
सर, आप पुल पुलिया गिनवा रहे हैं, लेकिन जोगेंद्र महतो कह रहे हैं कि मैया सम्मान योजना के तहत खटाखट एक हज़ार रुपया, दो सौ यूनिट बिजली फ्री, बिजली बिल जो आया था चालीस पचास हज़ार वो कितने लोगों का माफ़ कर दिया गया, किसानों के लिए दो लाख का ऋण माफ़ी वाला योजना, इस प्रकार की कई योजनाएं जो है वो गिनवा रहे हैं, तो फिर कैसे इसका जवाब दीजिएगा?
लेकिन बबुआओं का सम्मान कौन करेगा? अब जब बिजली ही नहीं रहेगा तो आप बिजली बिल माफ करके क्या करेंगे? लाखों की संख्या में जो विधवा महिला है, जो वृद्ध महिला है, जो वृद्ध व्यक्ति है, उनका पेंशन सात महीना से रोक दिया गया।
आजसू का मैनिफेस्टो कब जारी होगा, क्योंकि चुनाव बहुत ही शॉर्ट पीरियड में हो रहा है। पूरा झारखंड चुनावी रंग में रंग चुका है और हमारी मौजूदगी अभी गोमिया विधानसभा में है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए गोमिया से आजसू के विधायक डॉक्टर लंबोदर महतो जी हैं और आजसू पार्टी ने फिर से इन पर भरोसा जताया है, फिर से गोमिया विधानसभा से आजसू पार्टी के उम्मीदवार होंगे। मुकाबला बहुत जबरदस्त होने वाला है और 24 तारीख को सर का नामांकन भी है। तो बातचीत करते हैं कि कैसी तैयारियां हैं, तमाम चीजों पे बात करते हैं। सर जोहार और नमस्कार आपको।
जी जोहार, नमस्कार।
सर, मुकाबला तो जबरदस्त होने वाला है, आप भी तैयारी में लगे हुए हैं, उधर जोगेंद्र महतो साहब भी तैयारी में लगे हुए हैं, कल्पना सोरेन, Hemant Soren नामांकन में आने वाले सुन रहे हैं।
देखिए, इन लोग की जो इंडिया इंडिया गठबंधन है उनकी ज़मीन ऑलरेडी घिसक चुकी है।
हम्म।
अब घिसक चुकी है तो सारे सोरेन आएंगे यहाँ पर, सारे लोग आएंगे, सारे लोग अपनी ताकत अपनाएंगे। जब विकास करना था तब तो विकास नहीं किए, अब लोगों के बीच में झूठ सच करने आएंगे। अब अब उनको सरकार को बताना चाहिए, जो आ रहे हैं बड़े बड़े नेता, उन बड़े नेताओं को बताना चाहिए कि इन बड़े नेताओं ने कहा था कि मेरी सरकार बनेगी तो सबसे पहले पहली कैबिनेट में यहाँ के पिछड़ों को सतासी परसेंट आरक्षण देंगे। तो ये ये आरक्षण, ये तो इनकी अंतिम कैबिनेट भी हो गई। तो ये ये बतावें कि क्या यहाँ के पिछड़े को सतासी परसेंट आरक्षण मिला? ये उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति की बात करते रह गए। इनको स्पष्ट करना चाहिए कि क्या उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति लागू हो गया क्या? क्या जातीय जनगणना हो गया क्या? तो तमाम चीज़ें जो ये ये विस्थापन आयोग की बात कर रहे थे, विस्थापन नीति की बात कर रहे थे, जातीय जनगणना की बात कर रहे थे, इन सारी चीज़ों को ये भूल चुके हैं। और ये यहाँ की जनता के, झारखंड की जनता को ये पूरी तरह से दिग्भ्रमित करने में लगे हुए हैं।
अच्छा सर, जैसे कि आप वर्तमान समय में गोमिया के विधायक हैं और जोगेंद्र महतो भी यहाँ से विधायक रहे हैं, लेकिन आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो चुका है। कुछ लोग कह रहे हैं कि लंबोदर महतो एक्टिव नहीं रह, रहते हैं, वो क्षेत्र में नहीं आते हैं, इसलिए जो है लंबोदर महतो को इस बार हम लोग नहीं चाहते हैं।
ऐसे लोगों को सम्मानित जाए कि लंबोदर महतो रहता कहाँ है? लंबोदर महतो 24 घंटा कसमार पेटवार गोमिया में ही रहता है, इसे बाहर नहीं रहता। और हमसे ज़्यादा कौन एक्टिव है? हम तो सुबह दस बजे निकलते हैं, दो बजे रात तक घूमते रहते हैं, लोगों के बीच में रहते हैं। तो जो विपक्षी लोग हैं उनका कोई काम है नहीं, झूठ सच बात करना, झूठ बे, बे, बेतुकी बात करना। ऐसे लोगों को ये समझ में नहीं चाहिए कि आज पूरे गोमिया विधानसभा क्षेत्र में जो काम हुआ है वो काम जनता को बताने का काम कर। हम तो मैं खुली चुनौती देता हूँ कि पाँच साल में जोगेंद्र महतो ने, बबीता देवी ने क्या काम किया, जो काम किया वो एक मंच के माध्यम से बताया, और मैंने पाँच साल में जो काम किया उसको मैं बताने का काम करूँगा। और नहीं रहने की कहाँ बात है, तीन सौ पैंसठ दिन चौबीस घंटे में तो कसमार पेटवार गोमिया और विधानसभा क्षेत्र में ही रहता, और जिसकी बात वो कर रहे हैं वो कहाँ रह रहा है? वो यहाँ का है भी नहीं, इस मिट्टी का है भी नहीं। वो तो बाहर से यहाँ कोयला चोरी कराने के लिए, कोयला चोरी करने के लिए लोगों ने तो उनको बनाया भी था। कोयला चोरी में उनकी सदस्यता चली गई, मध्यावधि चुनाव हो गए, और फिर अभी आप बात करें तो फिर वही स्थिति बनेगी यहाँ। जो आदमी कोयला चोरी में लगा हुआ, जो आदमी टीटीपीएस को लूटने में लगा हुआ, अभी आपको जानकारी होगा टीटीपीएस में वो तथाकथित नेता जो यहाँ यहाँ के रहनुमा अपने आप को समझता है, गोमिया विधानसभा की जनता का हक अधिकार छीनने का काम किया है। टीटीपीएस ललपनिया, वहाँ के विस्थापित, जिनकी जमीन गई, जो पुनर्वास हुए, जिनको यहाँ के वहाँ टीटीपीएस के काम में जिनको ठेका मिलता था, आज वो बतावे महामहिम कि वहाँ पर किनकी ठेका कंपनी चल रही, किस परिवार का, अपना ससुर का, बेटा का, साला का, पीए का, कितने लोगों का वहाँ पर एजेंसी है और कितना काम किया। आपको ये जानकर ताजुब होगा कि एक अरब चौबीस करोड़ का ठेका इन लोगों ने लिया है, वहाँ पर लूट खसोट किया है, अनियमित तरीके से आपूर्ति आदेश हुआ, अनियमित तरीके से निविदा निष्पादन हुआ, बिना अनुभव का काम मिला। तो ये बताने का काम करे कि किसने जा, किसने गोमिया विधानसभा का, जो गोमिया विधानसभा का लुटेरा वो गोमिया विधानसभा का रहनुमा नहीं बन सकता। तो आज पूरी तरह से गोमिया की जनता ठान चुकी है। जो गोमिया एक सौ चौबीस करोड़ की ठेका क्या, ठेका क्या यहाँ गोमिया की जनता नहीं कर सकती थी, पहले क्या नहीं करता था? तो आज आज सारे लोगों का, गोमिया के लोगों का हक अधिकार छीनने का काम कर रहे हैं। तो निश्चित रूप से जो यहाँ के लोगों के हक अधिकार छीनने का काम कर रहा है वो यहाँ का कभी रहनुमाई नहीं कर सकता है।
सर, सबसे बड़ा सवाल यह है कि आप में और योगेंद्र महतो में डायरेक्ट फाइट होगा, लेकिन एक तीसरी पार्टी भी दस्तक दे रही है। जयराम महतो की पार्टी है JLKM, कैंची छाप जो है से जो है हो सकता है कि ऐसी चर्चा थी कि जयराम महतो यहाँ से चुनाव लड़ने वाले हैं। अब ऐसी चर्चा हो रही है कि उनके पार्टी के पूजा महतो चुनाव लड़ेंगी। इस प्रकार से कई नाम सामने आ रहे हैं। तो क्या इन पार्टियों के आने से आप पर कोई फर्क पड़ेगा?
देखिए, आप ये प्रजातंत्र है और प्रजातंत्र में हर व्यक्ति, हर राजनीतिक दल को चुनाव लड़ने का अधिकार है। चुनाव हर तो यहाँ गोमिया विधानसभा में कोई भी चुनाव लड़े, चाहे वो इंडी गठबंधन का हो, चाहे और किसी भी रहे या कोई भी आवे, यहाँ पर गोमिया विधानसभा क्षेत्र की जनता इस बार ठान चुकी है कि हम अपने घर के बेटा डॉक्टर लंबोदर महतो को पहले भी विधायक बनाए थे और फिर से दोबारा हम लोग विधायक बनाने का काम करेंगे।
योगेंद्र महतो भी तो कहेंगे कि हम ही गोमिया का बेटा है।
गोमिया मुरुबंदा, मुरुबंदा में किसका घर है, जन्म किसका मुरुबंदा में हुआ, कर्मभूमि किसका मुरु रामगढ़ रहा। गोमिया वो यहाँ का जन्मभूमि नहीं है, उसका कर्म ये ये कर्मभूमि भी नहीं है। यहाँ ये सिर्फ लूट खसोट करने के लिए आया है। आप धवैया में जाके पता कर लिए कि वहाँ के रैयतों के ज़मीन लूटने का प्रयास कौन किया, आप ये आप जाके पता कर लें। ललपनिया में जाके पूछ लें कि वहाँ विस्थापितों का, वहाँ के जो मूलवासियों का, वहाँ के संतानों का, वहाँ के अल्पसंख्यकों का जो ठेका काम था उसको कौन लूटने का काम किया, किसने और किसके परिवार के लोगों ने वहाँ पर एक अरब चौबीस करोड़ का काम किया, ये वो बतावे ना। और, और वो किसी भी वो बाहरी है, बाहरी रहेंगे, बोरो प्लेयर हैं, बोरो प्लेयर के रूप में रहेंगे। और इस बार गोमिया विधानसभा क्षेत्र की जनता का एक ही नारा है, ना चल तो ना चल तो बाहरी उम्मीदवार ना चल तो।
आप चैलेंज किए थे एक शख्स को, याद होगा रांची में एक चैनल में, कि चैलेंज करते आवे ना चुनाव लड़े गोमिया से, वो चैलेंज एक्सेप्ट होता दिख रहा है विधायक जी।
देखिए, हम तो स्वागत करते हैं कि जो भी व्यक्ति जिस राजनीतिक दल के जो भी प्रत्याशी गोमिया विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ना चाहते हैं, सबका स्वागत है। लेकिन गोमिया विधानसभा क्षेत्र की जनता इस बार ठान चुकी है कि हम फिर से दोबारा डॉक्टर लंबोदर महतो को अपने घर के बेटा को विधायक बनाने का काम करेंगे। और, और डॉक्टर लंबोदर महतो काम के बदौलत दोबारा बनेगा। आज पूरे गोमिया विधानसभा क्षेत्र के आप किसी भी क्षेत्र में जा लें, आज हम लोगों ने 36 पुल पुलियों के स्वीकृति करा के काम करा है, 135 सड़कों का हम लोग निर्माण करा है और 2 अरब से ज़्यादा का सड़कों का हम लोग यहाँ पर निर्माण कार्य करवा रहे हैं। आज 3 अरब से ज़्यादा पेयजल की योजना यहाँ पर चल रही है। और एनएचआई का बात करें, रेलवे का बात करें, तो ओपन मंच में हम लोग बात करना चाहेंगे कि हम लोगों ने जो काम किया है, जो काम किए हैं ऑलरेडी, वो कई इतिहास रचे हैं, कई कीर्तिमान स्थापित किए हैं और उन्हीं कीर्तिमान, उन्हीं विकास के कामों के बदौलत फिर से गोमिया विधानसभा क्षेत्र की जनता अपने घर के बेटा को फिर से दोबारा विधायक बनाने का काम।
सर, आप पुल पुलिया गिनवा रहे हैं, लेकिन योगेंद्र महतो कह रहे हैं कि मैया सम्मान योजना के तहत खटाखट एक हज़ार रुपया, दो सौ यूनिट बिजली फ्री, बिजली बिल जो आया था चालीस पचास हज़ार वो कितने लोगों का माफ़ कर दिया गया, किसानों के लिए दो लाख का ऋण माफ़ी वाला योजना, इस प्रकार की कई योजनाएं जो है वो गिनवा रहे हैं, तो फिर कैसे इसका जवाब दीजिएगा?
इनको मैया का याद चुनाव जब आया तब दो महीना पहले याद हुआ, पाँच साल पहले मैया का याद इनको नहीं था। दूसरा है कि सिर्फ मैया क्या, बबुआ सम्मान योजना क्यों नहीं ले, इनको तो बबुआ सम्मान योजना भी लाना चाहिए। बबुआओं के लिए नहीं, इन्होंने तो कहा था कि पाँच पाँच लाख लोगों को प्रति वर्ष नौकरी देंगे, पाँच साल में पच्चीस लाख लोगों को नौकरी देना था, कितने लोगों को इन्होंने नौकरी दिया ये बताना चाहिए। इन्होंने बबुआओं के लिए बेरोजगारी भत्ता देने की बात की थी पाँच हज़ार और सात हज़ार, उसका क्या हुआ? तो चुनाव के समय में बिल्कुल ये लोग दिग्भ्रमित करने के लिए लगे हुए हैं। और मैं तो चाहूँगा कि अगर अगर आप मैया सम्मान कर रहे हैं, आप मैयाओं का सम्मान करिए। ये सरकार को बताना चाहिए कि आप मैया सम्मान के लिए आज लाखों की संख्या में जो विधवा महिला है, जो वृद्ध महिला है, जो वृद्ध व्यक्ति है, उनका पेंशन सात महीना से रोक दिया गया। तो इनको ये बताना चाहिए, सिर्फ मैया का सम्मान आप कर रहे हैं, स्वागत जो है, आप मैयाओं का सम्मान करिए, लेकिन बबुआओं का सम्मान कौन करेगा, विधवाओं का सम्मान कौन करेगा? आप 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 ही ने कहा था कि हम यहाँ पर वृद्धावस्था पेंशन ढाई हज़ार रुपये प्रति माह करेंगे, आप एक हज़ार से आगे नहीं बढ़ पाए। आज आज देखिए जितने भी संविदा कर्मी हैं सारे का वेतन वेतन रुका हुआ है, नौ नौ महीना से, दस दस महीने से वेतन मिला, वेतन नहीं मिल रहा। तो ये इन चीज़ों पर इनको ये करना चाहिए। और बिजली की बात कर रहे हैं तो बिजली कितने घंटे रह रही है ये बताना चाहिए। तो बिजली कटौती की जो स्थिति है, पूरा बिजली कटौती सभी जगह पर हो रहा। अब जब बिजली ही नहीं रहेगा तो आप बिजली बिल माफ़ करके क्या करेंगे? तो ये सरकार बिल्कुल यहाँ के लोगों को दिग्भ्रमित करने का काम कर रही है।
सर, आजसू का मैनिफेस्टो कब जारी होगा, क्योंकि चुनाव बहुत ही शॉर्ट पीरियड में हो रहा है, मतलब दो चरण में चुनाव होने वाला है। आजसू का कुछ जैसे बीजेपी ने पंच प्रण लेकर आया है, और भी आने वाला है उनका, आप लोग का क्या आएगा अभी?
निश्चित रूप से हम लोग भी झारखंड राज्य के जो महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, जो झारखंड के हितों से जुड़े हुए जो मामले हैं, उनको लेकर अतिशीघ्र हम लोगों का भी चुनाव घोषणा पत्र जारी होगा।
जी, गोमिया की जनता को क्या कहना चाहिएगा अपने काम को लेकर?
निश्चित रूप से गोमिया की जनता से मेरा करबद्ध और हाथ जोड़कर अनुरोध रहेगा, करबद्ध विनती रहेगा कि निश्चित रूप से आप लोगों ने अपार स्नेह, प्यार, आशीर्वाद दिया और विधायक बनाने का काम किया था। और मैं फिर से विनती करता हूं कि फिर से अपने घर के बेटा को दोबारा विधायक बनाने का काम करें, ताकि आने वाले समय में जो बची हुई योजनाएं हैं उनको हम लोग ज़मीन पर उतार सकें।
जी, शुक्रिया। तो हमारे साथ बातचीत करने के लिए गोमिया से आजसू के विधायक डॉक्टर लंबोदर महतो जी थे और फिर से आजसू ने इन पर भरोसा जताया है। आपको बता दें कि गोमिया में सेकेंड फेज में मतदान होने वाला है 20 नवंबर को, काफ़ी ज़बरदस्त मुकाबला देखने को मिलेगा यहाँ पर। 23 नवंबर को जब मतगणना होगा तभी पता चलेगा कि कौन किस पर भारी पड़ा। बाकी इस वीडियो को देखने के लिए आप तमाम दर्शकों का धन्यवाद। आप अगर गोमिया विधानसभा से हैं और वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट करके बताइए कि डॉक्टर लंबोदर महतो यानी कि आपके विधायक ने आपके क्षेत्र के लिए क्या क्या किया है, कितना काम किया है। बाकी इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, जोहार झारखंड, शुक्रिया।